हेलो एवरिवन, वल्कम बाक टू माई चैनल, तो आज के इस वीडियो में हम AIP 17 के लिए कुछ टिप्स शेयर करेंगे आपके एक्जाम को क्रैक करने के लिए, तो चलिए शिरू करते हैं तो देखे, सबसे पहले तो मैं आप लोगों के से एक शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारी कारेडियो के कमेंट्स आ रहे थे, कि जो हमारा AIP 17 के फोर्म से हैं, वो स्टार्ट हो गई हैं, कि नहीं हुए हैं, तो देखे, फिलाल AIP के तरफ से कोई भी नहीं आया है, बट हाँ, जल्दी आपका जो नौटिफिकेशन है, वो आज आएगा, और वीडियो भी आप तक पहुच जाएगी, तो अब हम जानते हैं, गिवन बिलोगों और सम टिप्स अप्लिकेंट्स के यूज तो क्रैक AIB एक्जाम, तो सबसे पहली और इंपूटें पता होना चाहिए, क्या कुछ है आपके एक्जाम में, आपके ऐसी लेबस में, कितना कुछ सबजेक्ट्स हैं, कितने कितने मार्क्स के सबजेक्ट्स हैं, जैसे CPC हो गया, तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए, कि CPC जो है, वो आप लोगों का 9 का है, या फिर 10 का है, जब आप लोगों को इतना ही नहीं पताओगों तो आपकी जो preparation है वो हो ही नहीं पाई कि जैसा कि यहाँ पर mention कर रखा है, it is important to know how to prepare for AIV exam but start with understanding and analyzing the topics to be covered. तो सबसे पहले आप लोगों को अपना जो syllabus है उसका printout निकलवाना पड़ेगा, printout के हिसाब से जो syllabus है उसी के हिसाब से आपको अपने preparation स्टार्ट करनी पड़ेगी, कि पहले कौन सा subject जादा marks का है, कौन सा कम marks का है, तो उसी तरीके से आप लोगों को अपने preparation स्टार्ट करनी है and according to me, सबसे पहले आप लोगों को जादा marks score करते हैं, उन subjects को उठाना चाहिए, यह चीज मैंने बहुत बार बताई आप लोगों को and second चीज यहाँ अपने mention कर रखिए, understanding one strength and weakness, सबसे पहले आप लोगों को अपना syllabus पता होना चीज, पैटरन पता होना चीज, second चीज, आप लोगों को अपने strength and weakness पता होना चीज, कि कौन सा subject आपका weekend, कौन सा subject आपका strong है, जब आप practice करते हो, जब आप अपना quiz दोगे, या फिर कोई भी MCQ solve करोगे, previous year के question paper solve करोगे, उससे आप लोगों को पता चल जाएगे, कि किस portion में, किस section में आप लोगों को problem हो रही है, ठीके, and next is proper time table, तो आप लोगों को एक proper time will bring clarity, तो जब आप एक proper time table मनाओगे, और इससे आपके चोई एक habit हो जाएगा, आप habitual हो जाओगे, अपने syllabus के, topics के, आपको ये पता लग जाएगा, कि किस तरीके से हमें अपना ये subject प्रिपेर करना है, और किस तरीके से इसमें marks अच्छे आ सकते हैं, तो जब आप proper time table मनाओगे, एक से आपरेट notebook में आप अपना time table ले लो, या फिर print out निकाल लो अपना, कि मुझे CPC करना है, आज CRPC करना है, TOTS करना है, जो भी difficult topics हैं, यानि कि जो भी difficult subjects लगते हैं आप लोगों को, तो उनको पहले कीजिए, और जो easier हैं, उनको आप बाद में कीजिए, जो आप लोगों का syllabus है, उस syllabus के बारे में आप लोगों को knowledge होनी चाहिए, कि किस तरीके से आपका exam pattern होता है, 100 marks का आपका exam होता है, जिसमें से एक-एक number का हर question होता है, ठीके, जब और negative marking भी नहीं होती है, यह एच्छी बात है इस exam की, और 40% आप लोगों को इस exam में score करने होती हैं, ठीके, and focus topics that have more weightage, यह चीज हमने बहुत बार discuss की है, कि सबसे पहले आप लोगों को जो ज़्यादा weightage के equations हैं, उन पर focus करना है, क्योंकि वही आपके marks जो होगों अच्छे दिला सकती है, अगर कोई subject है, जो 2 marks score करता है, और अगर आपने वो पहले कर लिया, और 10 marks वाला आपने leave कर दिया, कि मैं बाद में करूँगा, तो 2 marks से क्या होगा, marks जो आपके depend करेंगों 10 marks है, ठीक है, तो आप लोगों को पहले ज़्यादा weightage वाली subject उठानी है, बाद में आप लोगों को कम weightage वाली उठानी है, इससे आपकी preparation काफी अच्छी हो जाएगी, and solving mock test and sample papers, आप लोगों को ये habit डाल ली होगी, एक net से बहुत सारे MCQs मिल जाते हैं, हर subject की mock test, sample papers, previous year question paper जो की हम कराते हैं, अभी कराएंगे, कुछ दिनों में आपकी जो preparation है, वो अच्छे सरीके से हो जाएगी, तो उससे आप लोगों को अपने speed पता लगेगी, ग्रीज हो जाएगी, तो आप प्लीज, जो है, mock test, sample papers, या फिर separate, separate MCQs, solve करो, हर subject की, revision, provided the lengthy syllabus of AIB, multiple revision, key to clearing AIB 2022, तो आप लोगों को क्या करना है, जितना भी सबसे पहले, तो आप एक अपनी separate notebook, बना लिजे, वहाँ पर अपना time table मनाईए, कर लीजिए, कि किस तरीके से, आपके जो questions की फोर्में से, पहले आप क्या करें, example में पर उठा लीजिए, कोई भी AIB का, उसमें देखिए, कि कितने questions, जो हैं, वो आपके case laws and judgments से आएं, तो उससे आपको idea हो जाएगा, कि हाँ, judgments and case laws भी, आपके exam में पूची जाते हैं, तो आप लोग उनको भी prepare कीजिए, अपनी separate note book में mention कीजिए, किस का नाम है, और उनके एक एक दो दो line लिख लीजिए, जिससे आपको पता लग जाए, किस case में था क्या, एड exam time पे आप लोगो इधरोदर गूनने की सरवत ना पड़ेगी, यह case रह गया, यह case रह गया, जैसे constitution law का है, CPC वगर के, CRPC family law, तो इनके अप separate separate लिख लीजिए, और वीडियोस भी आप लोगों को हमारे चैनल पर मिट जाएंगी, जो पहले IV16 की preparation करवाई थी, तो guys अपना अभी से ही preparation स्टार्ट कर दो, अगर exam में चुमांग स्कूर करने हैं, तो guys यह थी हमारे एक चोटी सी वीडियो, hope so आप लोगों को यह वीडियो हेल्फुल लगी होगी, अगर आप लोगों को यह वीडियो हेल्फुल लगी, then please do like, share and subscribe the channel for more videos, thank you for watching this video.